Presenting sponsor Sonalika International, देश की सर्वप्रथम हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर रेंज।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अम्बरीश। एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने खास सीरीज में जिसका नाम है Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda में। किसान भाइयों, हमारे बीच Sonalika कंपनी के दो एक्सपर्ट्स आज भी मौजूद हैं, एक जनरल मैनेजर मिस्टर कौशिक और दूसरे senior general manager mister Banke Bihari. Bihari ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस शो में। कौशिक जी, आपका भी। कौशिक जी, अभी हम ये जानना चाहेंगे कि Sonalika Tractors में ऐसी क्या खासियत है जो Sonalika Tractors को और दूसरे ट्रैक्टरों से अलग बनाती है?
आप देखेंगे कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जिस ट्रैक्टर जहाँ बनता है हमारे प्लांट में 80 प्रतिशत ट्रैक्टर के जो पार्ट्स हैं वो हम खुद बनाते हैं अपने, ताकि आप देख सकते हैं हम वेरियस प्लांट विजिट भी कराते हैं हमारे किसान भाइयों को, जो हमारे अच्छे किसान हैं या जो ट्रैक्टर लेने के इच्छुक हैं उनको हम अपने प्लांट पे लेके जाते हैं, उनको दिखाते हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
तो आप देख सकते हैं कि वहाँ एक एक पुर्जा ना, छोटे से छोटा गियर से लेके जो टायर पे फेंडर लगता है वो खुद वहाँ वहीं पे वहीं पे बनता है।
हम्म।
और फुली ऑटोमाइज प्लांट में जैसे कि आप देख सकते हैं रिंग अंदर जाती है और पूरा कंप्यूटर से कट के, पूरा कंप्यूटराइज रोबोट से कट के पूरा गियर बाहर आता है।
जी, जी, जी।
यहाँ तक कि एक पूरी शीट मेटल अंदर जाएगी, आप प्रेस से देख के आपको बाहर सीधी फेंडर निकल के आ जाएगा।
जी, जी, जी।
सो इस तरह की फैसिलिटीज़ बहुत कम या I would say कि मिनिमम कहीं पे उपलब्ध होंगी जिस तरह से हमने फैसिलिटीज़ ये सब इसलिए किया है ताकि हम लोग क्वालिटी पे बहुत अच्छे से ध्यान दे सकें।
जी, जी।
यहाँ तक कि आप पेंट क्वालिटी भी आप देखेंगे तो आप 10 साल पुराना भी अगर Sonalika का ट्रैक्टर देखेंगे, उस पर सिर्फ पानी मारेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये ट्रैक्टर नया जैसा है।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये छोटी चीज़, छोटी छोटी प्रोडक्ट क्वालिटी है जिस पे हमने सबसे पहले ध्यान दिया है।
जी, जी। जी, जी। जी, जी।
उसके अलावा हम लोग सब दूसरी पूरे अंदर की बात करें तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है बैकअप टॉर्क। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि ट्रैक्टर यानी खींचने की क्षमता ट्रैक्टर से जो थी, तो इसका बैकअप टॉर्क 28% का है।
जी, जी।
हम दूसरे कंपनीज का ट्रैक्टर का कम से कम हो सकता है 10% तक भी उसका बैकअप टॉर्क हो सकता है, जबकि हमारा 28% का बैकअप टॉर्क है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
तो जो सबसे ज़्यादा बैकअप टॉर्क है, यानी कि ये तब काम आता है ताकि गहरी जुताई, जैसे हमने बताया ना, गहरी जुताई करनी हो या ऊंची चढ़ाई पे जाना हो, दोनों तरफ पे ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसको हम रिजर्व पावर बोल सकते हैं।
जी, जी। जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी। पहाड़ों पर भी खेत होते हैं, तो क्या वहाँ भी अ, हमारे Tractors यूज हो रहे हैं, Sonalika Tractors?
हाँ, जहाँ पे पहाड़ों पे खेत भी हो सकते हैं या फिर सामान की ढुलाई, सामान की ढुलाई करके जाना हो, वहाँ पे ऊंची चढ़ाई का सवाल यूज़ आता है।
जी, जी, जी। जी, जी।
जब भारी लोड लेके अगर आपको भारी ऊंची चढ़ाई पे चढ़ने जाना है तो अगर वहाँ पे आपको क्लच दबा के अगर गियर चेंज करना पड़ा तो वो बहुत रिस्क हो सकता है किसान के लिए, पहाड़ों पर बहुत ज़्यादा रिस्क हो सकता है।
जी, जी। जी। जी, जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल, पहाड़ों पर तो।
तो हमारी जो बैकअप टॉर्क की वजह से ये इतना सक्षम है कि आपको कहीं गियर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बड़ी आसानी से रिजर्व पावर का यूज़ करके वो आसानी से ट्रैक्टर चढ़ जाता है।
अच्छा। जी, जी। जी, जी।
जैसे हिमाचल प्रदेश में क्या है, बहुत ज़्यादा हमारा ट्रैक्टर का यूज होता है और बहुत ज़्यादा उसकी मांग है
सबसे ज़्यादा मांग।
हिमाचल प्रदेश में।
हिमाचल प्रदेश में।
जी।
मतलब हमारा मार्केट शेयर वहाँ 45 परसेंट तक मार्केट शेयर है हमारा।
अच्छा।
और उसका कारण केवल यही है, जैसे आपने अभी बताया कि वहाँ पर पहाड़ है तो ट्रैक्टर जो है ऊपर चढ़ाई पर चढ़ता है।
जी, जी। जी, जी। हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
तो ट्रैक्टर में जो बैकअप टॉर्क की जो क्वालिटी है, जो एक टेक्नोलॉजी दी हुई है, जो दूसरे ट्रैक्टरों के मुकाबले जैसे कौशिक जी ने बताया बहुत ज़्यादा है, तो उस वजह से ट्रैक्टर
जी। यहाँ पर भी वही बात आती है, पावर, हॉर्स पावर वाली बात, ताकत वाली बात।
हाँ, एक बात और भी बताते हैं कि जैसे कि दूसरी ट्रैक्टर है वो सेम हॉर्स पावर की श्रेणी ले लीजिए, पैंतीस हॉर्स पावर, उनचालीस हॉर्स पावर या सेम हॉर्स पावर की श्रेणी ले लीजिए और हमारा सेम हॉर्स पावर का ट्रैक्टर ले लीजिए, फिर भी हमारा उनसे ज़्यादा बड़े इम्प्लीमेंट को लेके कम टाइम में, कम डीजल खपत में ज़्यादा काम कर सकता है।
जी। हम्म। जी, जी। जी। हम्म। तो मतलब ये कैसे होता है कि एक ही सेम हॉर्स पावर की एक मशीन है और सेम हॉर्स, मतलब दोनों ही सेम हॉर्स पावर की मशीनें हैं, तो आपकी बेहतर क्यों?
सेम हॉर्स पावर श्रेणी है, मगर उसमें भी हमारा ट्रैक्टर जो है वो ज़्यादा बड़ा इम्प्लीमेंट या ज़्यादा आसानी से काम कर सकता है बिना ट्रैक्टर को दबे हुए या बिना ज़्यादा डीजल कंजम्पशन के।
जी, जी। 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 जी, जी।
उसके पीछे जैसे बैकअप टॉर्क है, उसके साथ एक और महत्वपूर्ण चीज़ है जैसे कि सीसी, जिसको हम सीसी बोलते हैं।
जी। जी, जी।
तो वो क्या है कि अगर इसको हम आसान तरीके से समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे आपका वज़न भी 75 केजी है, मेरा वज़न भी 75 केजी है, ठीक है।
जी, जी। जी, जी।
तो अभी बताने के लिए आपका वेट भी 75 केजी सेवन, जैसे आप ट्रैक्टर में कंपेयर करें तो हॉर्स पावर आप भी उनतालीस हॉर्स पावर का, मैं भी उनतालीस हॉर्स पावर का।
जी, जी।
अभी मगर आपने जो पैंतालीस पचहत्तर किलो जो वज़न है वो वो आपने कंटिन्यूस जिम जाके या एक्सरसाइज करके या आपने मेहनत करके आपने किया, और मैंने जो पचहत्तर किलो का वज़न किया वो बैठ के पिज़्ज़ा खा के बर्गर खा के सेवेंटी फाइव के जी का बन गया।
जी, जी। जी। जी, जी। जी। हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
तो अब बताने के लिए दोनों का ताकत सेम है अगर बोलने के लिए, हॉर्स पावर में जैसे हम बात करते हैं।
जी, जी। जी, जी। सर आपने इतना अच्छा उदाहरण दिया है, ये किसी के भी बहुत आराम से समझ में आ सकता है।
हाँ जी, हाँ जी। मगर अभी पता लगाना है कि ताकत किसमें ज़्यादा है, तो हम क्या बोलेंगे कि आप दोनों को बोलेंगे कि आप तीन किलोमीटर दौड़ के आइए, तो सीधा मालूम पड़ जाएगा कि असली ताकत ना, जो इसलिए सीसी भी उसी तरह से है कि सांस लेने की ताकत किसमें ज़्यादा है, जिसकी ज़्यादा है ना, तो जो क्षमता है वो ज़्यादा देर तक ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा आसानी से काम कर सकता है।
जी। दौड़ गया। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल। जी। हम्म। जी, जी। किस जी, जी।
तो जो हमारी सीसी है वो अन्य किसी कॉम्पिटिटर ट्रैक्टर से 300 से 350 सीसी ताकत ज़्यादा है, सेम हॉर्स पावर से, यानी कि एक बुलेट की ताकत आप बोल सकते हैं, एक बुलेट 350 सीसी की आती है, तो एक बुलेट की ताकत हमारे ट्रैक्टर में ज़्यादा है।
300 से 350 सीसी। जी, जी, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल सर। हम्म।
इसी वजह से हम इतना विश्वास के साथ किसान को बोलते हैं कि आप जितना भी बड़ा इम्प्लीमेंट लगा सकते हैं आप लगाइए, हमारे लिए ट्रैक्टर वो काफ़ी उपयुक्त है।
जी।
तो ये एक मुख्यतः जैसे मैंने बैकअप टॉर्क की बात की, उसके साथ ये सीसी का एक महत्वपूर्ण यूज़ आ जाता है।
जी, जी। जी, जी। जी, जी।
उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो हमारे ट्रैक्टर में एक उपकरण लगा है कि जिसको हम बोलते हैं diesel saver unit.
Diesel saver unit.
हाँ जी, जो हमारा पेटेंटेड प्रोडक्ट है।
अच्छा।
ये अगर हम सारी कंपनीज आज की डेट में सारी कंपनीज अनाउंस करती हैं या नेचुरल है कि क्योंकि डीजल का रेट इतने हैं कि ना हम लोग भी जैसे बताते हैं कि डीजल कम खाता है, तो हम लोग उस चीज़ में विश्वास करते हैं कि जो कस्टमर को वही विश्वास या किसान भाइयों को वही उसी में विश्वास आता है अगर वो उस चीज़ को देख पाते हैं।
जी। जी।
करें तो जैसे कि हमारे में एक डीजल सेवर यूनिट आता है। अब इसको इसकी उपयोगिता समझने के लिए थोड़ा सा मैं डाइवर्ट करूँगा कि ट्रैक्टर का यूज़ होता है जब खेत में यूज़ हो रहा है तब एक हाइड्रोलिक का यूज़ होता है जिससे इम्प्लीमेंट ऊपर नीचे हो सकता है, एक समान गहराई जिससे मिल सकती है, उसके लिए एक हाइड्रोलिक लिफ्ट का यूज़ होता है।
जी जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी। जी। जी जी। जी जी।
मगर जब ट्रैक्टर चल रहा है रोड पे, ट्रॉली लेके जा रहा है, तब कोई इस हाइड्रोलिक लिफ्ट का या पंप का कोई यूज़ नहीं है, सिर्फ खींचते हुए रोड पे लेके जा रहा है।
जी जी। जी।
या जैसे कि मैं हाँ
सर माफ़ कीजिएगा, एक बार फिर मैं आपको टोकूंगा जैसे पिछले एपिसोड में टोका था। तो हम बस थोड़ी देर बाद अपनी बातचीत जारी रखेंगे आपके अपने खास प्रोग्राम में जिसका नाम है Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda.
उत्तर प्रदेश में हमारी Sonalika Tractors की सेल्स इस साल बहुत ही अच्छी रही है। अगर हम अप्रैल से अक्टूबर की परफॉर्मेंस को देखें तो हम ये पाते हैं कि उत्तर प्रदेश में सभी Tractors की सेल्स में 16% की वृद्धि हुई है, जबकि हमारी Sonalika ट्रैक्टर की सेल्स में 25% की वृद्धि हुई है, जो कि अपने आप में बहुत ही बड़ी हम समझते हैं कि एक उपलब्धि है।
सबसे इम्पोर्टेंट एक खासियत है, जैसे कि मैंने बताया ट्रॉली पे जा रहे हैं या कंप्रेसर पे चला रहे हैं, जनरेटर पे चला रहे हैं, तो उस वक्त हमको हाइड्रोलिक पंप की ज़रूरत नहीं, तब हम वो लीवर खींच सकते हैं तो हाइड्रोलिक पंप बंद हो
जी जी। जी जी। जी। तो हमने उसको बंद कर दिया, बंद हो जाएगा। आप देख रहे हैं हमारे किसान भाइयों के लिए हमारी खास सीरीज Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda. एक बार फिर आपसे माफी चाहूंगा, मैंने आपको पिछली बार टोक दिया था। हम बात कर रहे थे डीजल सेवर यूनिट की, तो सर प्लीज।
अब जैसे मैं बात कर रहा था कि जब ट्रैक्टर खेत में चल रहा है, यूज़ हो रहा है इम्प्लीमेंट पे, कोई जैसे कि कल्टीवेटर हो गया या रोटावेटर हो गया या मोल्ड प्लो हो गया, तब एक हाइड्रोलिक पंप होती है, हाइड्रोलिक लिफ्ट का यूज़ होता है, जिसको ट्रैक्टर को जो इम्प्लीमेंट है उसको उठाने गिराने में या एक तरह से समानता डेप्थ मिले ताकि इम्प्लीमेंट उसके लिए उसका यूज़ होता है।
जी जी। जी। जी जी जी।
मगर जब ट्रैक्टर रोड पे चल रहा है, जब ट्रॉली लेके जा रहा है, या जब कंप्रेसर चल रहा है, माइनिंग का कंप्रेसर जब खड़ा है ट्रैक्टर, कंप्रेसर चल रहा है या जनरेटर चल रहा है उस पर, तब उस ट्रैक्टर पे हाइड्रोलिक लिफ्ट का कोई यूज़ नहीं होता है।
हम्म। जी जी। जी जी। जी। हम्म। हम्म।
मगर ये नहीं, सिर्फ हमारे नहीं, सारे ट्रैक्टरों में ऐसा है कि जैसे ही ट्रैक्टर आपने स्टार्ट किया तो हाइड्रोलिक पंप ना वो स्टार्ट हो जाता है।
जी। अच्छा।
ठीक है, तो हाइड्रोलिक पंप का काम है ऑयल अंदर, आपको जस्ट समझाने के लिए ऑयल अंदर घुमाता है अंदर के ट्रैक्टर में वो पंप से, तो वो हर सारे ट्रैक्टर में वो स्टार्ट हो जाता है।
जी। जी जी। जी।
मगर और जो हाइड्रोलिक लिफ्ट है या हाइड्रोलिक पंप है, वो ताकत लेता है, अपनी ताकत कहाँ से लेता है?
जी जी।
सब कुछ इंजन से लेता है। जो भी ट्रैक्टर में चालू हो, कोई भी ऑटोमोबाइल में जब भी कोई पार्ट चलता है तो वो अपनी ताकत लेता है इंजन के द्वारा, इंजन से उसकी ताकत मिलती है।
जी। जी।
तो हाइड्रोलिक पंप भी है, कम से कम तीन से चार हॉर्स पावर की ताकत यूज़ करता है इंजन की, एक हाइड्रोलिक पंप है।
अच्छा जी।
तो आ, हमारे ट्रैक्टर में ऐसा उपकरण दिया गया है डीजल सेवर यूनिट के नाम से कि जब आपको हाइड्रोलिक लिफ्ट की का ज़रूरत नहीं है तब उसको हम लोग बंद कर सकते हैं एक लीवर के द्वारा उस पंप।
हम्म। अच्छा जी। ये भी एक खासियत है, ये भी एक खासियत।
हाँ, यही सबसे इम्पोर्टेंट एक खासियत है।
जी जी।
जैसे कि मैंने बताया ट्रॉली पे जा रहे हैं या कंप्रेसर पे चला रहे हैं, जनरेटर पे चला रहे हैं, तो उस वक्त हमको हाइड्रोलिक पंप की ज़रूरत नहीं, तब हम वो लीवर खींच सकते हैं तो हाइड्रोलिक पंप बंद हो जाएगा।
जी जी। जी। तो हमने उसको बंद कर दिया, बंद हो जाएगा।
अब इससे सबसे बड़ा मुनाफा फ़ायदा क्या होगा इससे? सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि अभी तीन से चार हॉर्स पावर की ताकत आपकी इंजन की बच गई, क्योंकि जो यूज़ कर रहा है।
जी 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 जी।
तो इससे ये होगा कि आपको कम से कम 300 से 400 एम एल डीजल या ग्राम डीजल का बचत हो जाती है।
वो भी बचेगा। बिल्कुल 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 सर।
तो अगर हम लोग 10 घंटे उस चीज़ इम्प्लीमेंट का उस डीजल सेवर यूनिट को बंद रखते हैं 10 घंटे, तो 4 लीटर का सेविंग हो जाता है।
जी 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 जी। जी।
न केवल डीजल की बचत हो रही है, बल्कि अगर किसान ड्राइवर रखते हैं सीज़न में चलाने के लिए, तो ड्राइवर का किराया भी तकरीबन उतना ही रहता है वो, तो जो वो, वो भी उनका फ्री हो जाता है एक तरह से।
जी जी। हम्म हम्म। जी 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 जी। उतना ही रहता है। जी जी। जी जी। मतलब ये छोटी छोटी जो बातें मिला करके एक बड़ा सा बंच बन जाता है खासियतों का।
हाँ जी, हाँ जी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है।
जी जी।
तो दूसरा चीज़ ये हो जाता है कि जब हम चढ़ाई पे लेके जा रहे हैं ट्रॉली को, तब भी हम लोग हाइड्रोलिक पंप बंद कर दिया हमने, क्योंकि ट्रॉली में ज़रूरत नहीं।
जी। बंद कर दिया। हाँ हाँ, कोई ज़रूरत नहीं।
तो अभी इंजन को हम लोग ज़्यादा ताकत, तीन से चार हॉर्स पावर की ताकत और ज़्यादा मिल जाती है, तो ज़्यादा लोड लेके
और ज़्यादा मिल जाती है। जी जी। जो वहाँ कंजम्पशन हो रहा था हॉर्स पावर का वो बच जाता है।
वो बच जाता है।
तो इसको अगर हम लोग किसानों की भाषा में सिंपल तरीके से समझाना है तो हम ये बोल सकते हैं कि अगर आप कार लेके जा रहे हैं और एसी चालू है, जब ज़रूरत है तब एसी चालू कर लीजिए, डीजल कंजम्पशन उतना ज़्यादा होगा।
जी हाँ जी। जी। हम्म हम्म। चालू कर जी जी बिल्कुल।
जब ज़रूरत नहीं है डीजल एसी बंद कर दीजिए, गाड़ी का एवरेज
गाड़ी का एवरेज भी बढ़ जाएगा।
एवरेज
बढ़ जाता है
जी।
वही बात है इसमें।
और आपकी सेविंग ताकत भी ज़्यादा मिल जाती है।
हाँ हाँ जी जी जी।
बस सेम चीज़ आपको ये दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ है।
बिहारी जी, Tractors तो किसान खरीदता ही है, बिना ट्रैक्टर के तो आजकल काम ही नहीं कर सकता किसान। तो किसान Sonalika के ट्रैक्टर ही क्यों खरीदे, उससे उसे क्या बेनिफिट है, मतलब इन टर्म ऑफ मनी भी, मतलब पैसे को लेकर भी उसे क्या फायदा है?
किसान भाई जब ट्रैक्टर परचेज करते हैं तो कुछ तो अपना काम करते हैं और कुछ जो है वो ट्रैक्टर को किराए पे भी चलाते हैं, यानी दूसरों की जुताई भी करते हैं गांव में जैसे। तो उसके लिए Sonalika ट्रैक्टर बहुत ही दूसरे लोग जो है खेत की जैसे जुताई आपने हम बात कर रहे थे कि गहरी जुताई करता है, प्लस मिट्टी की प्रिपरेशन अच्छी करता है और एक घंटे में ज़्यादा जुताई करता है।
हम्म हम्म।
तो ये गांव में मतलब लोगों की एक पसंद बना हुआ है कि यार खेत जुतवाना है तो मेरे को Sonalika ट्रैक्टर से जुताई करवानी है।
जी जी
और उसमें भी जैसे मैंने आपको बताया था कि रोटावेटर जो एक इम्प्लीमेंट है उसमें किसान भाई आजकल उसका बहुत ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं। जैसे मैंने आपकी उसकी विशेषताएं बताई कि रोटावेटर क्यों
जी जी। वो जो आपने बताया था कि वो तीन चार चीज़ों को ना लेकर के सिर्फ एक रोटावेटर ले लें, उससे काम चल जाएगा।
यस। तो Sonalika ट्रैक्टर जो है जो पूरा देखें तो एक घंटे में डेढ़ एकड़ से लेकर ढाई एकड़ की जुताई करता है।
एक घंटे में।
जी जी।
तो अगर इसका आप कैलकुलेशन करें तो एक एकड़ में जो है आप जो किसान एक दिन पूरा ट्रैक्टर चलाता है सीजन के टाइम में, तो दस घंटे अगर चलाता है तो अगर आप पर डे की अर्निंग को देखें तो दस हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार रुपये तक का किसान पर डे की अर्निंग दस घंटे केवल ट्रैक्टर चला के सीजन के टाइम में।
सीजन के टाइम में।
और सीजन आप देखोगे तो एक एक महीना इधर बहुत महत्वपूर्ण होता है, जब पडलिंग करता है, धान की रोपाई होती है, वो बहुत एक एक किसान का एक एक मिनट बहुत महत्वपूर्ण होता है।
जी जी। जी। जी जी।
और उधर जब धान की हार्वेस्टिंग हो जाती है, गेहूँ उगता है, एक महीने का उस समय सीजन स्टार्ट होता है।
मतलब ये दस से पंद्रह हजार रुपये सिर्फ रेंट से,
हम्म
सिर्फ रेंट से
रेंट
रेंट से और अलग
सेविंग सेविंग
से सिर्फ रेंट, सेविंग मतलब उसके रेंट।
पैंतीस हॉर्स पावर में दस हज़ार कमा लेता है, बड़े हॉर्स पावर में पंद्रह हज़ार की कमाई हो
हाँ जी जी जी
जैसे सिक्सटी एच पी का है तो उस पर पंद्रह हज़ार रुपये कमा लेगा।
जाती है
जी जी।
तो आप ये देखोगे तो यानी अगर महीने का अगर आप लगाएं तो साढ़े मतलब तीन लाख से लेके वो साढ़े चार लाख रुपए तक की अर्निंग कर सकता है एक महीने में।
एक महीने।
और इसको हम लोग डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाते हैं किसान भाइयों के लिए कि आप सेविंग कैसे कर सकते हो। हम बातों पर भी यकीन नहीं करते, गांव में जाते हैं, हमारी जैसे मैंने आपको बताई हमारी पूरी फील्ड टीम है, डीलरशिप की फील्ड टीम है, वो पूरा गांव में जाके इस चीज़ को दिखाते हैं कि कैसे एक आप जो है एक ट्रैक्टर से दस हज़ार रुपये पर डे कैसे कमा सकते हो। This is reality है, प्रैक्टिकली ग्राउंड।
बहुत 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 शुक्रिया बिहारी जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतनी अच्छी बात बताने के लिए। तो देखा किसान भाइयों आपने कि हम अपने मशीनी बेटे मतलब Sonalika ट्रैक्टर से कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। तो अब एक ब्रेक का टाइम हो गया है, हम थोड़ी देर बाद आपसे फिर मिलेंगे आपके अपने खास प्रोग्राम में जिसका नाम है Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda में।
पिचहत्तर के करीब ई एस सी हैं जो पूरा ऑथराइज सर्विस सेंटर हैं, जिससे कि किसान को टाइम के अकॉर्डिंगली सर्विस एकदम बिल्कुल उसके घर पर या उसके खेत में भी।
जी जी जी। आप देख रहे हैं किसान भाइयों के लिए हमारी खास सीरीज Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda. कौशिक जी, अब हम वापस आपके पास आते हैं। हमारा अगला सवाल है कि आफ्टर सेल सर्विस, मतलब एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात जो कंज्यूमर के लिए भी है और कंपनीज के लिए भी है, कि जब ट्रैक्टर सेल हो जाता है तो उसके बाद मतलब ट्रैक्टर की सर्विसिंग और वगैरह वगैरह जो बात सारी चीज़ें होती हैं मशीन को लेकर के, तो वैसी सर्विस वह उसको प्रोवाइड कैसे कराते हैं, मतलब कितनी आसानी से किसानों को वो चीज़ मुहैया हो जाती है?
हाँ जी, अ, जैसे कि आप जानते भी हैं, कोई भी एक मशीन है या कोई भी ऑटोमोबाइल है, अगर सिर्फ आप उसको बेचने से हेतु से रखेंगे तो किसान आपके साथ या कस्टमर्स आपके साथ लंबे समय तक नहीं जुड़ सकते।
जी जी। जी जी। जी।
और मगर इसके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, अगर किसानों के साथ लंबे समय तक जुड़े रहना है या आ, हमारे प्रोडक्ट को सही तरह से प्रमोट करना है तो एक सर्विस एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उस पार्ट में, ताकि सही तरह से कस्टमर्स को अगर सर्विस मिलती रहेगी, भले ही हम लोग कितना हम लोग ये विश्वास दिलाते हैं कस्टमर्स को और यही हमारे लिए गर्व की बात है कि हमारे पास ऐसे ऐसे किसान हैं जो जो खुद बहुत हर्ष से ये बोलते हैं कि 10 साल हो गए हमारे ट्रैक्टर को, हमने अभी तक ट्रैक्टर पे एक पाना भी नहीं लगाया है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी।
सर्विस के अलावा हम ट्रैक्टर के साथ कुछ भी हमको छेड़ने की ट्रैक्टर को ज़रूरत नहीं पड़ती है।
नहीं।
लगातार अच्छी परफॉर्मेंस या अच्छी कार्यकुशलता से काम कर रहा है कहीं भी।
मतलब भारतवर्ष में कहीं भी, किसी भी स्टेट में।
मगर ये इम्पोर्टेंट है फिर भी जो किसान भाइयों के लिए निरंतर सर्विस प्रोवाइड करने के लिए पूरे भारतवर्ष में हमारे पास 850 डीलर्स हैं, 400 स्पेयर रिटेलर्स हैं जिनके द्वारा हम स्पेयर पार्ट्स देते हैं, और उसके अलावा 35 स्पेयर पार्ट्स के स्टॉकिस्ट हैं जो हमने कार्यरत हैं निरंतर किसानों को स्पेयर पार्ट्स और सर्विस प्रोवाइड करने के लिए।
हम्म। जी जी। अच्छा। अच्छा सर, यहाँ पर मैं पूछना चाहूँगा, जो आपने बताया था पिछले एपिसोड में कि आपका प्लांट होशियारपुर में है, तो सिर्फ वही है, प्लांट वही है?
हाँ जी, आ, हमारे पास एक प्लांट और भी है जो फतवा में है। बिहार के फतवा में भी हमारा एक और प्लांट है जहाँ पे असेंबलिंग वगैरह और ट्रैक्टर का उत्पादन वहाँ पे भी होता है, मगर मुख्यतः सारा उत्पादन होशियारपुर प्लांट में ही होता है।
अच्छा। जी जी। जी जी जी।
तो मैं वापस आता हूँ कि जो ट्रैक्टर हमारे इतने सारे डीलर्स हैं जिनकी प्रॉपर वर्कशॉप्स हैं, और कई कई वर्कशॉप तो हमारे इतनी अति आधुनिक वर्कशॉप हैं जहाँ के सब जो सब कुछ Tools हैं वो हाइड्रोलिक टूल से भी ऑपरेट होते हैं।
जी जी। जी।
इसके अलावा ना हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट काम करते हैं कि आज की डेट में खासकर जब सीज़न का टाइम है या किसान लोग सब डीलरशिप के नज़दीक तो रहते नहीं हैं ना, किसान गांव में रहते हैं, डीलरशिप मुख्य शहर में होती है, मुख्य गांव में होती है जो डीलरशिप होती है, तो किसान रहता है अस्सी किलोमीटर दूर, साठ किलोमीटर दूर, तो हमारे पास सबकी मोबाइल सर्विस बाइक अवेलेबल है, जबकि जो कि टाइम टाइम से हमारे पास लिस्ट रहती है कि कब किसान कब ट्रैक्टर लेके गया तो उसकी अगली सर्विस कब ड्यू है, तो उसको उस पर फ़ोन किया जाता है कि आपकी सर्विस अभी ड्यू हो रही है तो आप घर पे अवेलेबल रहिएगा, तो हमारा मैकेनिक खुद आपके घर आके आपके घर पे ट्रैक्टर की सर्विस करके जाएगा।
जी। जी। जी जी। जी जी। जी। कस्टमर के साथ में कम्युनिकेशन तो बहुत मस्ट है।
मस्ट है।
यस।
और डोर स्टेप सर्विस हम लोग जिसको बोलते हैं, हम लोग डोर स्टेप सर्विस प्रोवाइड करते हैं।
जी जी। जी। जी।
इसके ऊपर जाकर भी ना हम लोग ये भी नहीं चाहते, अगर किसान खुद भी आना चाहता है, कोई बड़ा काम हो जाए या कोई कोई दुर्घटना हो जाए या कोई भगवान ना करे कुछ ऐसा हो जाए जिसके लिए ट्रैक्टर को रिपेयर के लिए आना पड़ा, तो हम लोग उसके अलावा भी हम लोग हमारे पास करीबन 500 ए एस सी जिसको हम लोग ऑथराइज सर्विस सेंटर बोलते हैं, वो ऑथराइज सर्विस सेंटर हमने कम से कम 500 ऑथराइज सर्विस सेंटर पूरे भारत में है हमारे, जिनके द्वारा कस्टमर को अपने घर से ज़्यादा दूर तक ना जाना पड़े, है ना, ताकि कुछ में काम आना भी पड़े तो वहाँ पे ऑथराइज सर्विस सेंटर से वो काम करा सके, जिस पे पास सब कुछ हमारे पार्ट्स, ऑयल और परीक्षित मैकेनिक्स सब अवेलेबल हो, मैकेनिक अवेलेबल हो, ताकि उनको अच्छे से सर्विस मिल सके, डोर स्टेप सर्विस मिल सके और उनको ज़्यादा मेहनत सीज़न टाइम में ज़्यादा डीजल का खर्च करके दूर तक जाना ना पड़े और उनके अच्छे जिनका उनके विश्वास के अनुरूप या उनकी संतुष्टि के अनुरूप हम लोग उनको सर्विस प्रदान कर सकें।
जी। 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 जी जी। जी जी जी। जी। हाँ हाँ। जी। जी। अच्छा सर, अभी आपने बोला दुर्घटना, तो दुर्घटना से बात आती है कि ट्रैक्टर का इंश्योरेंस, तो उसमें कंपनी इंश्योरेंस करवा करके देती है?
हाँ। हम्म। हाँ, वो तो जैसे कि जो जो दूसरी कंपनीज के साथ जहाँ इंश्योरेंस जैसे कि अदर ऑटोमोबाइल्स में, हाँ, जो जैसे अदर ऑटोमोबाइल का होता है, आप जैसे ट्रैक्टर का ट्रैक्टर अगर रजिस्ट्रेशन के बिना और इंश्योरेंस के बिना नहीं जा सकता ना, तो वैसे यहाँ पे भी है कि हम ट्रैक्टर का इंश्योरेंस और रजिस्ट्रेशन करवा के ही ट्रैक्टर को को हम लोग प्रदान,
जी, जो टाई अप होता होगा कंपनीज का आपस में। जी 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 नहीं जा सकते हैं जी, ट्रैक्टर को देते हैं। और वैसे ही साल साल भर पे रिन्यूअल जैसा कि इंश्योरेंस और सारी चीज़ों को जैसे होता है वैसे ही होता है।
वो जैसे उसका होता रहता है।
ओके सर, तो उत्तर प्रदेश में भी मतलब कैसे जो है इसके बाद आफ्टर सेल सर्विस जिसकी बात हम कर रहे थे सर, ये तो बड़े राज्यों की बात हो गई, सारे राज्यों की बात हो गई, तो उत्तर प्रदेश में क्या है इसके लिए खास है कुछ?
जैसे कौशिक जी ने बताया कि एक सर्विस जो है, जब ट्रैक्टर सेल करने के बाद में एक रिलेशन को मेंटेन करने के लिए कहिए, या आपने जो ट्रैक्टर सेल किया है इसमें कोई डाउट नहीं है कि आज हमारा ट्रैक्टर जीरो डिफेक्ट ट्रैक्टर है।
जी।
कोई ट्रैक्टर जीरो डिफेक्ट के नाम से मतलब कस्टमर जानता है ट्रैक्टर में कोई ऐसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती नहीं है, लेकिन फिर भी सर्विस की ज़रूरत पड़ती है।
जी। जी।
तो इसमें जैसे कौशिक जी ने बताया कि हमारा इसमें सबसे पहले, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि यूपी में हमारा टोटल ढाई सौ कंपनी के लोगों का नेटवर्क है, जिसमें सर्विस की टीम भी है।
हम्म। जी।
सर्विस की टीम का टोटल एक रोल यही है कि ट्रैक्टर सेल होने के बाद में सब चीज़ को देखें प्रॉपरली कि ट्रैक्टर की सर्विस की फैसिलिटी डीलरशिप पर प्रॉपर वे में है या नहीं। जैसे उसमें से एक आता है ऑटोमाइजेशन, मतलब ऑटोमेटिक हमारी, हमारे यहाँ पर वर्कशॉप है और वर्कशॉप में जहाँ पर कस्टमर आता है, ट्रैक्टर लेके आता है, तो उससे उसका टाइम, जैसे सीजन के टाइम में उस पर टाइम तो होता नहीं है, तो अगर ऑटोमाइजेशन आपके पास वर्कशॉप की क्वालिटी अच्छी है तो उसको बहुत जल्दी टाइम से ट्रैक्टर को फ्री किया जा सकता है।
जी। जी जी जी। जी।
तो एक तो वो है।
हम्म।
दूसरा जो है, जैसे कौशिक जी ने बताया, पूरा यूपी में हमारे करीब डेढ़ सौ जो है हमारे जो है रिटेलर्स हैं जो पार्ट्स अवेलेबल कराते हैं।
जी।
जैसे आप देखोगे ना, सपोज कोई डीलरशिप लखनऊ में है, तो लखनऊ वाला कस्टमर मानो सपोज ट्रैक्टर चला रहा है मानो गंगागंज में, अब वो लखनऊ से यहाँ डिस्टेंस आने में उसको टाइम लगेगा, तो हमारा गंगागंज में क्या है, नेटवर्क है, वहीं रिटेलर बैठा हुआ है, पार्ट्स भी मिल जाएगा, डीलरशिप भी इवन वहाँ पर है।
हम्म हम्म। जी जी जी। जी जी। जी। वहीं से। जी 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 जी।
तो जो कस्टमर को मैंने बताया एक एक मिनट महत्वपूर्ण है सीजन के टाइम में, तो वहीं पर हम सारी व्यवस्थाएं उसको प्रोवाइड करवा देते हैं।
जी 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 जी।
तो ऐसे ही हमारे ई एस सीज हैं, करीब पचहत्तर के करीब ई एस सीज हैं जो पूरा ऑथराइज सर्विस सेंटर हैं, जिससे कि किसान को टाइम के अकॉर्डिंगली सर्विस एकदम बिल्कुल उसके घर पर या उसके खेत में भी, ट्रैक्टर मानो खेत में सर्विस करना है तो वहीं हमारा आदमी पार्ट्स लेके मोटरसाइकिल लेके जाएगा और वहीं उसकी व्यवस्था पूरी करके आएगा, जिससे कि उसकी एकदम टाइम उसका वेस्ट ना हो।
हम्म। जी जी। जी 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 जी। जी जी। जी जी।
उत्तर प्रदेश में हमारा ये नेटवर्क है जो हम किसानों की जो है ट्रैक्टर लेने के बाद में ये पूरा सर्विस का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखते हैं और उस पर और दिन रोज़ हम उस पर और उसको फोकस भी हमेशा रखते हैं।
जी जी। बहुत बहुत शुक्रिया कौशिक जी, बिहारी जी आपका। आज के एपिसोड में बस इतना ही। तो देखा किसान भाइयों, कितनी अच्छी अच्छी बातें हमारे एक्सपर्ट्स ने हमें बताई हैं, जिससे आपका भी ज्ञान बढ़ा होगा, मेरा भी ज्ञान बढ़ा है। अगले एपिसोड्स में फिर आपसे मुलाकात होगी नई बातों के साथ, नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए नमस्ते। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी आपके अपने खास प्रोग्राम में, जिसका नाम है Sonalika Tractors यानी Fayde ka Sauda.
सभी लोगों ने मुझे Sonalika की सलाह दी। इसमें हम कम से कम नहीं तो 28 से 30 टन 28 से 30 टन माल लेके चलते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह ट्रैक्टर उठता नहीं है बिल्कुल भी ये, और इसमें मेंटेनेंस तो बिल्कुल जीरो है।
Sonalika सात सौ चार पैंतालीस निकाला हमने। और खेती में गेहूँ और ईख बोते हैं हम। और गेहूँ और भूसा बहुत बढ़िया निकालता और मेंटेनेंस बहुत बढ़िया।
Sonalika गाड़ी रखा हूँ आर एक्स साठ। मैं मेरा साठ एकड़ खेती है, इसी Sonalika गाड़ी से खेती करता हूँ। और ये आठ फुट का रोटावेटर चलता है। और ये गाड़ी तेल कम खाता है, माइलेज अच्छा देता है। और मैं इसका किस्त एक साल में आधा कर दिया और दूसरा साठ आर एक्स लेने के सलाह कर रहा हूँ।
Presenting sponsor Sonalika International, देश की सर्वप्रथम हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर रेंज।